बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम मोहसिन और आप देख रहे हैं forex Sekho. forex के रिलेटेड वीडियोस बनाता हूँ मैं और यहाँ पे आप सीख सकते हैं कि आप कैसे जो है वो ट्रेडिंग कर सकते हैं। एक और चीज़ हमने यहाँ पे की है, अगर आप न्यू हैं, फ़र्स्ट टाइम चैनल को विज़िट कर रहे हैं, तो यहाँ पे फ्री कोर्स का बटन दिया गया है। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे ऐसे तो आप उस प्लेलिस्ट में चले जाएंगे जो कि तरतीब से प्लेलिस्ट पड़ी हुई है। आप इस प्लेलिस्ट को फॉलो करेंगे तो आप बाकायदा जो है वो प्रॉपरली जो कोर्स है आप वो उसको तरतीब से देख सकते हैं। ये सारी वीडियोस वन टू थ्री और इसी तरह से तरतीब से दी गई हैं। इसके अलावा रोज़ाना बेसिस पे आप डिफरेंट वीडियोस देखते हैं जिस पे आ, मैं डिफरेंट स्ट्रेटजीज़ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। आज वाली जो स्ट्रेटजी है ये बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रेटजी है और बहुत ही फेमस स्ट्रेटजी है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो दो इंडिकेटर्स का हम यूज़ करेंगे और दोनों इंडिकेटर्स अपनी जगह पे बहुत बेस्ट हैं, लेकिन अभी हम आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ़ इंडिकेटर्स को जोड़ के एक बेटर रिज़ल्ट लेने की कोशिश करेंगे। तो आज इस हवाले से एक पहली वीडियो है जिसमें हम दो इंडिकेटर्स को जोड़ रहे हैं और इन दो इंडिकेटर्स को एक टाइम जो है जब भी हमें इंडिकेशन मिलती है हमारी ट्रेड के लिए, बाय करने के लिए या सेल करने के लिए, तो हम उसके ऊपर स्टेप लेते हैं। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखें और जो भी आपके माइंड में क्वेश्चन है नीचे कमेंट में पोस्ट करें, मैं आपके कमेंट्स को पढ़ता हूं और आप अप्रिशिएट करते हैं वीडियोस को तो बहुत अच्छा लगता है। लाइक करना मत भूलिएगा। अच्छा, तो यहाँ पे हम देखते हैं आज हम दो इंडिकेटर्स को पढ़ने वाले हैं। एक bollinger bands है बैंड है और दूसरा हमारे पास जो इंडिकेटर है वो आर एस आई है। इस दोनों को हम यहाँ पे मर्ज करेंगे और दोनों को एक साथ देखने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊँ तो जो bollinger band है, ठीक है, ये मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ आपको। Bollinger band एक हिसाब से अगर हम इसको ट्रेड करें, किसी भी इंडिकेटर को जब आपने टेस्ट करना है कि आप उसमें कितना कामयाब हैं, तो आप कम अज़ कम उस मेथड से हंड्रेड जो है ना वो ट्रेड्स लगाएं। फिर आप उसमें से देखें कि कितनी ट्रेड्स आपकी पॉजिटिव आई हैं। जैसे कि सेवेंटी परसेंट अगर आपकी ट्रेड पॉजिटिव आती हैं और थर्टी ट्रेड्स आपकी नेगेटिव आती हैं, तो इट्स मीन कि आपका इंडिकेटर काम कर रहा है, आपकी स्ट्रेटजी काम कर रही है, तो देन आप इसको परमानेंटली एम्प्लाई जो है ना वो इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। अक्सर दोस्त करते क्या हैं कि वो सिर्फ एक दफ़ा उस इंडिकेटर को अप्लाई करते हैं। अगर उनसे मसलन तीन ट्रेड जो हैं वो प्रॉफिट जाती हैं और दो लॉस होती हैं, इस तरह से कुछ भी जब उनका रिज़ल्ट आता है तो वो समझते हैं कि ये इंडिकेटर बकवास है और इस पे हमें काम नहीं करना चाहिए। हालांकि ऐसा नहीं होता, आपको कम अज़ कम सौ ट्रेड्स लगानी चाहिए डिफरेंट टाइम फ्रेम्स के ऊपर, जो भी आपका एक टाइम फ्रेम है, और उसके हिसाब से फिर आपको पता चलता है कि वो आपके लिए कितना वर्क कर रहा है। इंडिकेटर्स की बहुत बड़ी लिस्ट है और मैं आपको सारे इंडिकेटर्स बताने की कोशिश करूंगा कि उनके क्या-क्या मकासद हैं, कैसे कैसे यूज़ किए जा सकते हैं। लेकिन बात वही आती है कि आपने कितना टाइम प्रैक्टिस किया और कैसे आप उसको प्रैक्टिस कर रहे हो, उसके हिसाब से आपको उसका रिज़ल्ट मिलता है। तो यहाँ पे जो bollinger band है, जहाँ तक मैंने आ, सुना या ट्राई किया या जैसे भी है, तो इसका जो एक अप्रॉक्सीमेटली आप रिज़ल्ट देखें तो ये 55% इसका रिज़ल्ट आता है और ये बहुत अच्छा रिज़ल्ट है किसी भी इंडिकेटर को काम करने के लिए। और आरएसआई अगर हम अलग से इसका सिर्फ सिर्फ इसी को ट्रेड करें तो आरएसआई के ऊपर हमें तकरीबन एवरेज 45% जो है ना वो रिज़ल्ट मिलता है पॉजिटिव ट्रेड्स का। तो ये तो अलग अलग इंडिकेटर्स हैं। अब हम इन दोनों को प्लस कर रहे हैं और अगर इन दोनों को एक साथ मिला के फिर हम दोनों से इंडिकेशन लेके ट्रेड करते हैं तो हमारे चांसेस हैं कि ये जो ट्रेड्स हैं हमारी वो 80% तक जो है वो पॉजिटिव जा सकती हैं। जो मेथड मैं अभी आपको बताने वाला हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे आप काफ़ी अच्छी जो अर्निंग है वो कर सकेंगे। सिर्फ ये है कि आपने इसको आ, जो है ना वो ध्यान से देखना है और इसके ऊपर इम्प्लीमेंट करना है। ठीक हो गया। अभी हम स्टार्ट करते हैं bollinger band के ऊपर। थोड़ी सी इसकी हिस्ट्री देख लेते हैं, ये कैसे काम करता है, इसमें मकास इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं। सबसे पहले तो मैं इसको इम्प्लीमेंट करता हूँ अपने टाइम फ्रेम इसके ऊपर इंडिकेटर जो हमारा एम टी फोर है, और देन हम इसको देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे देखिए इंसर्ट में जाते हैं, इंडिकेटर्स में जाते हैं और आपके पास यहाँ पे जो है वो इंडिकेटर आपको मिल जाएगा। मुख्तलिफ़ जगह पे ये कई दफ़ा चेंज होता है, ट्रेंड्स के अंदर यहाँ पे मौजूद है, लेकिन अगर आपको यहाँ पे ना मिले तो आप अलग से भी इसको निकाल सकते हैं, जो तरीका ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। ये मुख्तलिफ़ जो एम टी फोर हैं आगे पीछे इसमें हो सकता है। bollinger bands पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे पीरियड है, पीरियड आपका ट्वेंटी का दिया गया और टू का दिया गया। दो पीरियड्स ये बाय डिफ़ॉल्ट आते हैं और एक आ, इसमें जितने भी ट्रेडर्स हैं उनका ये मानना है कि ये जो पीरियड हैं ये बहुत ही बेस्ट पीरियड्स हैं। इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं वो हम यहाँ पे देखने वाले हैं। इसमें जो ट्वेंटी पीरियड है ये तो आपका मूविंग एवरेज है, सिंपल मूविंग एवरेज, और यहाँ पे डाइवेश जो ना डाइवेशंस हैं कि वो कितना आ, उसका जो है ना वो आ, आप कह लें कि मुवाज़ना करते हुए प्राइसेस का तो कहाँ तक उसके लेवल्स को जा सकते हैं, ये ये उसके लेवल्स हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप तीन लाइंस आपके सामने पूरे के पूरे चार्ट के ऊपर लग चुकी हैं और इसको हम bollinger band कहते हैं। और ये जो है इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री और इसके काम करने का तरीकाकार हम यहाँ पे देखते हैं पहले। तो इसमें देखें तो तीन लाइंस हैं। इसमें आपका जो ये वाला जो लाइन है ये वाली, इसको हम अपर बैंड बोलते हैं ठीक है, अपर बैंड, और ये जो लाइन है ये आपकी लोअर बैंड है, और ये जो आपकी लाइन है ये आपकी मिडल बैंड है। अब इसमें जो ये दो जो लाइंस हैं यानी कि अपर बैंड और लोअर बैंड, ये आपकी डाइवेशंस हैं, और ये जो आपकी लाइन है ये आपका, ये जो दरमियान वाली लाइन है ये आपका सिंपल मूविंग एवरेज है, एस एम ए है, और ये ट्वेंटी का मूविंग एवरेज है। ठीक हो गया। तो ये इसमें यहाँ पे आपको मेन यहाँ पे बताई जा रही हैं जो चीज़ें आपके काम आने वाली हैं। इसका जो बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ आती हैं वो ट्वेंटी और टू की आती हैं, और ये ही बेस्ट वैल्यूज़ हैं, इनको आपने छेड़ना नहीं है। ये जो इंडिकेटर है ये जॉन bollinger के नाम से ये एक बंदा था जिसने ये डिज़ाइन किया, ठीक है, और ये इंडिकेटर उन्नीस सौ अस्सी में बनाया गया था और इतना पुराना इंडिकेटर है और काफ़ी टाइम तक काम करा। और एक अंदाजे के मुताबिक जो forex के अंदर जो लोग ट्रेड करते हैं bollinger band को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, और ये काफ़ी जो है ना वो आपको अच्छी पॉजिटिव ट्रेड जो है वो देखने को यहाँ पे मिलती हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे दूसरे इंडिकेटर की। दूसरा इंडिकेटर हम यहाँ के इसके साथ अटैच करते हैं और ट्रेंड के अंदर जाते हैं, सॉरी कस्टम के अंदर जाते हैं, और दूसरा इंडिकेटर आर एस आई है, और इसको मैंने यहाँ पे इस तरह से इम्प्लीमेंट कर ली। इसमें अगर आप देखें तो ये आर एस आई को इंडिकेटर्स को हम अलग भी पढ़ चुके हैं। इसमें दो वैल्यूज़ होती हैं, सेवेंटी और थर्टी। थर्टी से नीचे अगर आर एस आई मूव होता है तो ये ओवर सोल्ड है, और अगर सेवेंटी के ऊपर आर एस आई की लाइन जा रही होती है तो यहाँ पे ओवर बाट है। अब बात रही टाइम फ्रेम की कि हम bollinger band के अंदर जब यूज़ करेंगे इसको तो टाइम फ्रेम कौन सा यूज़ करेंगे। एक बात याद रखिएगा, जितना भी टाइम फ्रेम बड़ा होता जाएगा bollinger band का इतना ही रिजल्ट अच्छा मिलता जाएगा और ये इतना ही स्ट्रांग सिग्नल प्रोवाइड करता है। जैसे कि पंद्रह मिनट में थोड़े से कम सिग्नल, आ, कम स्ट्रांग सिग्नल्स मिलेंगे, ज़्यादा चांसेस होंगे कि वो आपको आ, गलत ट्रेड्स भी उसमें आप ले सकते हैं। और एम थर्टी के अंदर और अच्छी ट्रेड्स या लॉन्ग टर्म ट्रेड्स मिल सकती हैं एच वन के साथ, एच फोर के साथ। तो ये आप पे डिपेंड है कि आप किस किस लेवल की ट्रेडिंग्स करते हैं और उसके हिसाब से आप क्या करते हो। अच्छा, इसमें जो एक पैटर्न है, दो पैटर्न ख़ास तौर पे उनका मैं ज़िक्र करना चाहूँगा जो कि बहुत ही ज़्यादा यूज़ होते हैं। एक आपका डबल टॉप है जो कि डबल टॉप बनता है आपका bollinger के अंदर, और दूसरा आपका डबल बॉटम है। जब भी आपको ये वाली पोजीशन मिले तो देन तो आप इसमें हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट के चांसेस हैं। नाइन्टी नाइन परसेंट कर लें, वन परसेंट लॉस भी हो सकता है, लेकिन चांसेस बढ़ जाते हैं। और ये वाला यहाँ पे अब आप अभी अगर आप देखें तो डबल बॉटम आपको नज़र आ रहा है। डबल बॉटम जहाँ पे भी आप bollinger band के अंदर देखते हैं तो यहाँ पे डब्ल्यू की शेप बनती है, जैसे ये देखें, ये और ये और ये, तो ये इस तरह से डब्ल्यू की एक शेप बनती है। और इसकी निशानी क्या है कि आप डब्ल्यू की शेप बनेगी और ये जो नीचे वाला यानी कि लोअर बैंड है इसको टच कर रहा होगा, और जैसे जैसे इसके साथ इसकी नेक्स्ट आने वाली कैंडल्स क्लोज होती हैं तो ये उससे लोअर जो आपका बैंड होता है उससे दूर हो जाता है, ठीक है, लोअर बैंड से दूर होता जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पूरे का पूरा एक डब्ल्यू की शेप हमें नज़र आ रही है। अब आपने करना ऐसे है कि जैसे भी इस तरह की शेप आए, ये डबल बॉटम बनेगा, यानी कि ये उस टाइम बनेगा जब मार्केट गिर रही होगी। मार्केट गिरते हुए अगर आपको डब्ल्यू की शेप नज़र आती है और प्लस यहाँ पे आप देखें आर एस आई थर्टी से नीचे चला गया, आर एस आई थर्टी से नीचे चला गया और डब्ल्यू की शेप है, तो आप बिल्कुल यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं। अब ट्रेड कहाँ पे लेनी है, डब्ल्यू बनेगा तो ऐसे जब आपको यहाँ तक आएगा तो डब्ल्यू नज़र आएगा। अब आपने करना ऐसे है कि इसकी क्लोजिंग देखनी है, या फिर आप ये ब्लंजर जो आपका मिडिल ब्लंजर है आप इसके ऊपर ट्रेड लेंगे, यानी कि ये जो कैंडल है यहाँ पे आप इसकी ट्रेड लेंगे, यानी कि डब्ल्यू को वो क्रॉस करके ऊपर आएगा। और उसके बाद देखें तो ये इसने यहाँ पे ट्रेड्स ली हैं। यहाँ पे ट्रेड अगर आप बाय की ट्रेड लेते हो और ये एग्जैक्टली पोजीशन ये वाली बनती है। अब उसने क्या किया, जब भी आप याद रखिएगा, अब ये तो आपको मैंने डब्ल्यू का स्टेप बताया कि जब भी डब्ल्यू बने तो आप जब उसको क्रॉस करेगा, यानी कि ये वाला जो पोजीशन है इसको जब तोड़ेगा तो देन आप इसके ऊपर बाय की ट्रेड लगा सकते हो और कंफर्म बाय की ट्रेड है, हंड्रेड परसेंट यहाँ से आप रिजल्ट ले सकते हैं। बेशक आंखें बंद करके यहाँ पे ट्रेड करें। और यहाँ से आप जब ट्रेड करेंगे तो आप देखें ये bollinger band के साथ साथ मूव कर रहा है। अगर आप इसको गौर देखें, मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ और यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, ये बिल्कुल इसके साथ साथ मूव करता है। याद रखिएगा जब भी ये ब्लंजर के ऊपर यानी कि आप जो अपर आपका बैंड है अगर उसके साथ साथ ये क्लोजिंग कर रहा है तो इसका मतलब है कि उसकी स्ट्रेंथ, बाइंग की स्ट्रेंथ बहुत अच्छी है और वो बहुत ही जो ना वो अप ट्रेंड में जा सकता है। इसका दूसरा अप ट्रेंड की और भी निशानियाँ ये हैं कि ये बार बार आएगा और मिडिल पे क्लोज कर, ये इसको सपोर्ट बनाएगा, यानी कि जो आपका ट्वेंटी का मूविंग एवरेज को सपोर्ट बनाएगा। ये देखें एक सपोर्ट इसने यहाँ पे ली, फिर यहाँ पे ली सपोर्ट, और यहाँ से जब इसने इस सपोर्ट को तोड़ा तो देन ये दूसरे आ, उस पे आया, यानी कि नीचे वाले bollinger band पे आया। और यहाँ पे एक और चीज़, यहाँ पे एक और मैं आपको ट्रेड बता दूं, जब भी कोई कैंडल्स इसके बाहर क्लोज होना शुरू हों, जैसे कि ये कैंडल बिल्कुल बाहर निकला ये ब्लंजर के, आप देख सकते हैं, आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट यहाँ पे देख सकते होंगे कि ये जो पूरी की पूरी कैंडल ये बाहर इसने निकाल दी है।
जब भी कैंडल्स बाहर की तरफ ब्लंजर के मूव करती हैं तो मार्केट दोबारा से ब्लंजर के अंदर जाती है, क्योंकि ये जो डाइवर्शन टू डाइवर्शन का एक फार्मूला है जो कि ऑटोमेटिकली यहाँ पे इम्प्लीमेंट करता है एम टी फोर के अंदर। ये काफ़ी पावरफुल फार्मूला है जो प्राइसेस मार्केट में चल रही होती हैं उसके साथ साथ हमेशा प्राइसेस मूव करती हैं। और जब इसने बाहर निकाला तो यहाँ पे अगेन आप बाय कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट भी चांसेस यहाँ पे भी चांसेस हैं कि आप इसके सेल बाय से प्रॉफिट उठाएं। और ये चीज़ आप देखें, आप ये भी जो आर एस आई है वो भी थर्टी के बिल्कुल पास है, तो आप यहाँ पे एक पॉजिटिव ट्रेड ले सकते हैं। ये पहले आपने ट्रेड ली है और यहाँ पे आप दूसरी बाय की ट्रेड लगा सकते हैं। अब ये दोबारा से अगर आप इसमें देखें कि आप ट्रेड आपने बंद कहाँ पे करनी है, ट्रेड बंद करने के दो हैं। अगर तो आप बिल्कुल सेव खेलना चाहते हैं और बिल्कुल आप रिस्क नहीं लेना चाहते, देन आप यहाँ पे जब आपने ट्रेड लगाई तो आप ब्लेंजर के मिडल में जाके इसको क्लोज़ कर सकते थे। लेकिन क्योंकि ये अप ट्रेंड था और फोर एच फोर के अंदर अप ट्रेंड का बनना काफ़ी स्ट्रांग अप ट्रेंड होता है, और अगर ये अप ट्रेंड था, स्ट्रांग अप ट्रेंड है, तो यहाँ से आप इसको छोड़ सकते हैं नेक्स्ट ब्लंजर तक उसको टच करने के। और जब यहाँ पे उसने टच किया देखें तो नीचे एग्जैक्टली उसी टाइम आर एस आई भी थर्टी के सेवेंटी के ऊपर मूव कर रहा है। अब यहाँ पे ये सेवेंटी के ऊपर नहीं था, आप इसको होल्ड कर सकते थे और यहाँ पे आपको ये ट्रेड क्लोज़ करनी चाहिए। अब नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट आपको देखना चाहिए कि इसको ये सपोर्ट बनाता है या नहीं बनाता। वैसे तो ये एच फोर की कैंडल्स हैं, काफ़ी स्ट्रांग यहाँ पे भी सेल है, लेकिन आप फिर भी इसको वेट कर सकते हैं और दोबारा से अब क्योंकि ये अप ट्रेंड है हमें नज़र आ रहा है, और यहाँ से आप हमेशा बाय की ट्रेड्स लें। अप ट्रेंड मुझे कैसे नज़र आया, क्योंकि अगर आप इसको ये एक लाइन लगाएंगे तो ये देखें अप ट्रेंड में मार्केट चल रही है। अब यहाँ पे सेल करना कोई जवाज़ नहीं बनता, आपको सेल नहीं करना चाहिए। और यहाँ पे आपको जब भी मार्केट नीचे आए बाय में जाएं। और यहाँ से अब ये एक ट्रेंड लाइन भी आप इसको जो है ना वो खींच सकते हैं, ये देखें, और इससे आप मज़ीद अच्छी जो ट्रेड्स हैं वो भी आप इसकी उठा सकते हैं। तो ये एक ट्रेंड लाइन था, अप ट्रेंड हमारी मार्केट चल रही है और जैसे ये दोबारा से ब्लंजर के डाउन ब्लंजर के नज़दीक आया तो आप अगेन इसको बाय कर सकते थे। और ये बिल्कुल आर एस आई भी थर्टी के पास है और अगर आप यहाँ पे देखें तो अगेन अगेन आपको यहाँ पे ट्रेड्स मिल रही हैं। अब हम बात कर लें दूसरी जो यहाँ पे स्ट्रेटजी, अगर आपको कहीं पे एम बना नज़र आए, और एम बना नज़र तब आएगा जब मार्केट अप ट्रेंड में हो और उसने वापस मुड़ना हो डाउन ट्रेंड के अंदर। तो ये एक बना था, आ, मैं भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखें, ये नीचे से मार्केट गई ऊपर और ये ये एक एम बना और यहाँ से इसने इस एम को तोड़ा। आप यहाँ पे सेल लगा सकते थे और उसके बाद ये अब इसमें आर एस आई नहीं है, लेकिन आर एस आई को आप मज़ीद कंफर्मेशन के लिए भी डाल सकते हैं। बट आप अगर प्राइस एक्शन पे जाएं तो then then जब एम और डब्ल्यू की ट्रेड आप bollinger band के ज़रिए करते हैं तो देन आपके पास ये बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आप इसे प्रॉफिट उठाएं। यहाँ पे आप सेल करते तो आप देखें एक दफ़ा मार्केट ने दोबारा से री वहाँ पे रिट्रेस किया, आप यहाँ पे अगेन सेल कर सकते थे, ना भी करते तो उसी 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 को होल्ड करते तो आप देखें कितनी ज़्यादा मार्केट नीचे गिरी और यहाँ पे थर्टी का मूविंग आर एस आई भी नीचे गया। अब इसका एस एल आपने कहाँ पे लगाना होता है, एस एल आपका जो बैंड है ये वाला ट्रेड आपने लगाई यहाँ पे, जब उसने पूरा एम बनाया और इस एम को तोड़ा और इसके नीचे जब उसने आ, उसके लो को तोड़ा तो देन आप इसकी ट्रेड सेल पे करते, यानी कि यहाँ से जहाँ पे मैंने लाइन लगाई है और इसका जो एस एल है वो आपने इसके लास्ट जो हाई इसका वो आप यहाँ पे लगा सकते थे। तो ये एस एल है, ये यहाँ पे ट्रेड है और टीपी आपने कहाँ लगाना है, जहाँ पे आपका थर्टी ये आए या फिर यहाँ से दूर होना जब शुरू होंगी तो वो आप उसके हिसाब से इसको ट्रेड कर सकते हैं। तो आप देखें कितनी बड़ी ट्रेड है। इसी तरह से अगर हम इसको और पीछे चल के देखते हैं तो काफ़ी ज़्यादा आपको ट्रेड्स इसमें देखने को मिलती हैं। अभी हम और चलते हैं नीचे, अगर हम और पीछे जाके देखें यहाँ पे भी इसने कैंडल को नीचे बनाया, थर्टी के पास है, आप बाय कर सकते थे। अच्छा, एक और चीज़ भी यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ, एक तो आप ट्रेंड लाइन के ज़रिए भी आप वो देख सकते हैं, एक और इंडिकेटर आप यहाँ पे यूज़ करें इसके साथ मूविंग एवरेज टू हंड्रेड का, सिंपल मूविंग एवरेज टू हंड्रेड का, और इसको हम वाइट रखते हैं और ये आपको ट्रेंड बताता है। और ये हम पहले कई दफ़ा डिस्कस कर चुके हैं कि आपको ट्रेंड बताएगा कि आप किस ट्रेंड में चल रहे हैं, देन आप इसके हिसाब से भी ट्रेड लगा सकते हैं। और ये मूविंग एवरेज को भी आप एक पॉइंट रख सकते हैं। आप देखें यहाँ पे जब टू हंड्रेड के मूविंग एवरेज के पास गया तो गिरी मार्केट, दोबारा से उसने उसको रेजिस्टेंस बना के रखा हुआ है और अभी तक भी जो गोल्ड है वो इसको रेजिस्टेंस पे रखा हुआ है इसने अभी इस टाइम। अच्छा, जब आपके bollinger band सुकड़ जाएं, जैसे मैं अभी आपको दिखाता हूँ, डे वन को अगर हम देखें और यहाँ पे अगर आप देखें तो ये अब बहुत ही पास आ चुके हैं और सुकड़ गए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपको ट्रेड नहीं करना चाहिए इस एरिया के अंदर। और अभी इस टाइम जो गोल्ड है वो काफ़ी क्रूशल स्टेज के ऊपर है और आप इसको वेट करें। वेट कहाँ तक करें, मैं जिस हिसाब से देख रहा हूँ उस हिसाब से मैं अगर आपको यहाँ पे शेप बनाऊँ यहाँ पे, तो ये वाला जो एरिया है, ये वाला एरिया, ये डे वन की कैंडल से आप देख रहे हो, ये काफ़ी ज़्यादा मतलब कि इसमें।
Market up and down up down इस तरह से ट्रेंड में चल रही हैं। और जब ये ब्रेक करेगा तो देन ये एक बाइंग के ऊपर जाएगा और अगर इसको नीचे ब्रेक करता है तो सेल में जा सकते हैं यहाँ तक। लेकिन ये आ, देखते हैं अब इसका कि क्या ट्रेंड है। अगर आप गोल्ड को फ़िलहाल देखें अभी की मार्केट के अंदर तो यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा है, मैं अभी आपको वो भी दिखा देता हूँ। ये देखें, ये इसने एक लाइन लगाई, बल्कि मैं आपको दूसरा उससे दिखाता हूँ। लाइन नहीं हम लगा रहे। ये देखें यहाँ पे अगर आप गौर करें ये वाला एरिया, ये नीचे लाइन और ये एक ट्रायंगल जो है ना वो इस तरह से बनता है। ये अब इसने जब इसको तोड़ा तो नीचे इसने सेल किया। अब ये सेम सेम ऐसे ही ऊपर बना रहे, जैसे यहाँ पे देखें मार्केट गिर रही थी, गिर रही थी, यहाँ से नीचे बिल्कुल एक सपोर्ट ली हुई थी उसने, जैसे ही सपोर्ट को तोड़ा तो मार्केट सेल गई। अब बिल्कुल शेप इसके उलट है, जैसे कि अब ये सपोर्ट है और यहाँ से अगर आप देखें तो मार्केट अप ट्रेंड में इस तरह से चल रही है ये। अब ये एक अलग से एक जो है ना आपके पास ट्रायंगल शो हो रहा है। तो अब हमें देखना पड़ेगा कि मार्केट यहाँ पे क्लोजिंग दे दे तो यहाँ से हम बाय कर सकते हैं, बहुत अच्छा ऊपर जा सकती है मार्केट ऐसे। और अगर ये इसके नीचे क्लोजिंग देता है यानी कि यहाँ पे कहीं पे, तो देन हम इसको सेल कर सकते हैं। ये स्ट्रांग जो वो बनेगा। लेकिन अगर आप डे वन में वैसे देखें, लॉन्ग टर्म में देखें तो सेल ट्रेंड है डे वन के अंदर, लेकिन यहाँ पे अब ट्रेंड काफ़ी हद तक चेंज हो चुका है ये वाला। अब ये यहाँ पे दोनों जगह पे ये जो एरिया है इसको अब देखना पड़ेगा, ये अब शायद कल इसको क्लियर कर दे कि ऊपर मूव करता है या नीचे मूव करता है। अभी तो काफ़ी हद तक इसका प्रेशर डाउन में है, बट अब इसको देखना पड़ेगा कि ये मार्केट किस साइड पे इसने तोड़ा है इसके लो को, बट हमें अभी फ़िलहाल भी इसको वेट करना चाहिए कि हम नेक्स्ट इसके जो गोल्ड की ट्रेड है वो कहाँ पे ले सकते हैं। होप्स हो कि आप इसको समझ रहे होंगे और आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह अगर आप मेरे साथ रहते हैं तो समझेंगे भी। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें कि ताकि आप कोई वीडियो मिस ना कर पाएँ और हमारी जो प्ले लिस्ट है उसको वॉच करें प्रॉपरली और प्रैक्टिस करें इस इंडिकेटर को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।